शकार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है दूद और इससे बने प्रोडक्ट्स खाने से सेहत को कई फाइदे मिलते हैं खास कर दही का सेवन हमारे लिए कई तरह से फाइदे मंद होता है दही में केल्शम प्रोटीन और विटमिन्स की अच्छी मात्रा होती है जो हमारे शरीर के लिए जरूरी पोशक्तत्व हैं तमाम तरह की पॉस्टिक चीजों से सम्रद दही हमारे डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है लेकिन दही का सेवन एक सही समय पर किया जाए तब ही इससे लाव मिलते हैं आयरवेद में दही के सेवन के कुछ नियम है जैसे इसे सुबह और दोपहर के वक्त ही लेना चाहिए ना की रात के समय जबकि कुछ लोग इसे डिनर में भी खाना पसंद करते हैं जो की सही नहीं है लेकिन क्या बारिश के सीजन यानी मौनसून में दही खाना सही है आयरवेद मौनसून में दही खाने की सलाह नहीं देता बता दें क्योंकि बारिश में दही खाने के कई साइड इफेक्ट्स होते हैं आपके Medical Science के एक्सपर्ट मौनसून में दही खाने को लेकर अलग प्रतिक्रियाए देते हैं तो आए जानते हैं कि सावन में दही के सेवन पर आयरवेद और Medical Science की क्या राय है जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम बदलते ही हमारे देश में खान पान में बदलावाता है क्योंकि जरूरी नहीं हर चीज आपकी सेहत के लिए हर मौसम में फायदे मंद हो आयरवेद के नुसार वाद शरीर की तीन दोश वाद कफ और पित का बैलन्स करने के लिए हम अपने खान पान को भी सही रखना जरूरी है आयरवेद की माने तो दही में अभिशन्द गुण होते हैं और मानसून में शरीर के रोम शिद्र बंद हो जाते हैं या इस्तती कई तरह की स्वास्त समस्याओं को बढ़ाने वाली होती है बारिश के मौसम में दही खाने से गले में खराश कवजमा हो जाना, शरीर के जोडों में दर्द होना, पुराना दर्द का चाना को भराना, पाचन में समस्या और श्राओं बढ़ जाता है इसके अलावा बारिश के मौसम में दही के सेवन से infection बढ़ने का भी खत्रा रहता है क्योंकि दही की तासी ठंडी होती है इसलिए बारिश के मौसम में इसे खाना स्वास्त के लिए लाबदाई नहीं माना जाता वही मेडिकल साइन्स की माने तो उनके निसार विशेश मौसम में सभी लोग पेट को स्वस्त रखना चाते हैं क्योंकि ये वो समय है जब humidity और infection अपने पीक पर होते हैं ऐसे में दही के सेवन के जरीया आप अपने आथ के स्वास्त में सुधार करके बहतर immunity हासल कर सकते हैं हालक ये सुनिश्चित करना महतुपूर्ण है कि दही अधिक पुराना ना हो और इसकी quality बहतर हो क्योंकि मौनसून में यान मौसमों की तिल्ला में खाद पतार तेजी से खराब होते हैं इसलिए खान पान की गुड़बत्ता का खयाल रखना चाहिए